कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में निश्चित सभी जानकारी केवल शिक्षित और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल से प्राप्त किसी भी जानकारी को निवेश सलाह, वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह, व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, Crypto मार्केट के अंदर कभी नेगेटिव न्यूज़ आती है, कभी पॉजिटिव न्यूज़ आती है, ऐसे तो पहले से होता आ रहा है। Crypto मार्केट के अंदर मैनिपुलेशन की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है और वो बड़े बड़े लोगों के थ्रू होता है। आज के दिन सबसे पहले न्यूज़ आती है कि क्राकेन एक्सचेंज को अपने यूजर्स के जो डाटा है, टर्नओवर का जो हिस्ट्री डाटा है, ट्रांजैक्शन का डाटा है, वो शेयर करना है आईआरएस को। कोर्ट का ऑर्डर है, यूएस कोर्ट का ऑर्डर है। अब ये आईआरएस क्या है उसके बारे में बात करते हैं तो आईआरएस मतलब यूएस का इंटरनल रेवेन्यू सर्विस, वो काम करता है यूएस फेडरल टैक्स लॉ के लिए। तो यहाँ पर यूएस यूजर्स के लिए है कि क्राकेन एक्सचेंज को जो टर्नओवर का डाटा है वो शेयर करना है, क्योंकि बाइडन ने कॉल भी दिया था थोड़े दिन पहले कि Crypto ट्रेडर्स टैक्स से बच नहीं सकते हैं, ऐसा कुछ हम बनाएंगे सिस्टम की टैक्स से वो नहीं बच पाएंगे। तो यहाँ पर इस लोगों ने शुरू कर दिया, क्राकेन से डाटा लेना स्टार्ट किया है कि यूजर्स के जो हिस्ट्री डाटा है, ट्रांजैक्शन डाटा है, पुराने डाटा है, वो शेयर करना है और कोर्ट ने भी ऑर्डर दे दिया है। उसके बाद यहाँ पर देखें तो मार्केट के अंदर उतना ज़्यादा कोई इम्पैक्ट नहीं आया है ये न्यूज़ के बाद। और आगे का जो न्यूज़ है, कल के दिन जैसे एसएससी ने कहा था, जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट एसेट मैनेजमेंट करती कंपनी ब्लैक रॉक, फिडेलिटी और एक्सेट्रा जितनी भी कंपनी ने बिटकॉइन के लिए स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ को फाइलिंग किया था, उसकी जो फाइलिंग थी वो अपर्याप्त थी, ऐसा कुछ डाटा आया था। बट आज के दिन यहाँ पर फाइनलिटी के लिए यहाँ पर सीबो ने ये कहा कि हम रिफाइलिंग करेंगे, बिटकॉइन ईटीएफ एप्लीकेशन को वापस से फाइलिंग करेंगे। साथ ही साथ जो ब्लैक रॉक 10 ट्रिलियन डॉलर का जो एसेट मैनेजमेंट करती कंपनी है, उसने पहले से वादा किया था कि हम बिटकॉइन के लिए स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ को फाइलिंग करेंगे, तो अपने वादा के ऊपर अभी भी टिका है। और ब्लैक रॉक का ये कहना है कि हम यहाँ पर वेट कर रहे हैं एसईसी का कब हमारा ये जो ईटीएफ है वो अप्रूव हो जाए। तो दोनों की दोनों कंपनी है लगातार पीछे पड़ी हुई है ईटीएफ के लिए। तो मेरे हिसाब से अप्रूव लेके रहेंगे क्योंकि कंपनी बड़ी है, ये डायरेक्टली रिजेक्ट नहीं हो सकता है क्योंकि इसके पास फंडिंग देखे, एक के पास साढ़े चार ट्रिलियन डॉलर जो फिडिलिटी कंपनी है जो एसेट मैनेजमेंट करती कंपनी है, और दूसरे के पास जो फंडिंग है टेन ट्रिलियन डॉलर का एसेट मैनेजमेंट करती है। बड़ी बड़ी कंपनी, छोटे मोटे को तो आज तक रिजेक्ट ही किया है, बट इसको ये रिजेक्ट नहीं कर सकते। दोनों के दोनों इंटरेस्टेड है और इंतजार कर रहे हैं। और यहाँ पर ब्लैक रॉक ने तो पहले से वादा कर दिया कि हम ईटीएफ लेके दिखाएंगे, लेके रहेंगे, और अभी भी वो अपने वादा के ऊपर टिका हुआ है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं बिटकॉइन के बारे में, बट उससे पहले आपको एक एक्सचेंज दिखाएंगे, वहां पर काफी अच्छा खासा यूजर्स का फायदा है। छोटा सा अपडेट आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। आज हम बात करें Bitmart इंटरनेशनल Crypto एक्सचेंज के लिए। यहाँ पर आपको ज़्यादातर ट्रेडिंग करने के लिए एक्सचेंज का यूज़ करना है, फंडिंग होल्ड करते हो प्राइवेट वॉलेट के अंदर ही करना है, बट एक्सचेंज के अंदर ऐसे ऐसे इवेंट आ रहे हैं, कुछ थोड़ा सा वॉल्यूम लाने पर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दिया जा रहा है। तो ये प्रॉफिट के लिए आना है, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहे हैं। खासकर यहाँ पर फ्यूचर्स ट्रेडर के लिए है और सेम टू सेम दूसरे एक्सचेंज की तरह यहाँ पर भी वॉल्यूम अब अच्छा खासा आने लगा है, पहले से बेहतरीन है, काफ़ी ज़्यादा इस एक्सचेंज को इम्प्रूव भी किया गया है। अब यहाँ पर रिवार्ड हब के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इस एक्सचेंज को ओपन करते हो, जैसे रिवार्ड हब के ऊपर आप क्लिक करोगे पहले तो यहाँ पर साइन अप बोनस यहाँ पर दिया जाता है, एक आपको मिस्ट्री बॉक्स मिलेगा। जो लोग कुछ कर भी नहीं रहे वो भी रजिस्ट्रेशन करके यहाँ पर इस मिस्ट्री बॉक्स को एक बार ओपन कर लेना। साइन अप के ऊपर एक मिस्ट्री बॉक्स मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप 2000 यूएसडीटी का फ्यूचर ट्रेडिंग वॉल्यूम, एकदम आसान होता है। 2000 यूएसडीटी मतलब 2000 डॉलर से नहीं करना है। अगर आपके पास 200 डॉलर है, टेन एक्स से ओनली ट्रेड खोल के क्लोज कर देते हो तो भी चार हज़ार डॉलर का वॉल्यूम हो जाएगा। बट आपके पास सौ डॉलर है, ट्रेड टेन एक्स के लेवरेज से खोल के बंद कर देते हो, खर्चा उतना नहीं आएगा, तो भी आपको डॉलर तीस का रेवेन्यू यहाँ पर जो विन है वो आप कर सकते हो। सेकंड यहाँ पर इसने दिया है कि फ्यूचर्स ट्रेडिंग टेन थाउजेंड यूएसडीटी का वॉल्यूम लाते हो तो पचास डॉलर मिलता है। काफ़ी यूजर्स को मिल रहा है, मैं देख रहा हूँ, इसलिए मैं आज आप लोगों के साथ शेयर भी कर रहा हूँ। फिर डेली फ्यूचर्स ट्रेडिंग आप पचास हज़ार यूएसडीटी से करते हो तो सौ यूएसडीटी आपको मिल सकते हैं। तो ये कुछ कैंपेन चल रहा है, इसका आप मौका उठा सकते हो, देख सकते हो। पहले आप कोई भी एक्सचेंज का जांच कीजिए फिर इस्तेमाल कीजिए। छोड़ो यहाँ पर छोटा अमाउंट लगा के ही ट्राई करना है। अब बात करते हैं बिटकॉइन के बारे में। बिटकॉइन का price thirty thousand five hundred and fifty seven dollar के ऊपर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर बिटकॉइन के लिए रेजिस्टेंस आप वीकली टाइम फ्रेम के अंदर, बड़े टाइम फ्रेम के अंदर देखोगे तो कुछ आइडिया आएगा। देखिए बीच वाला लाइन यहाँ पर डेली में चले जाते, थोड़ा और छोटा टाइम फ्रेम करते ताकि और वो लाइन हमें क्लियरिटी से देखने को मिले। तो ये बीच वाला लाइन को हमने मार्क भी किया हुआ है कि मार्केट के लिए पहला रेजिस्टेंस है, इसको हमें आर पार करना है। और एरिया आ रहा है फिलहाल। अगेन यहाँ पर ट्राई तो हो सकते हैं मार्केट में कुछ अगर बड़ा नेगेटिव न्यूज़ नहीं आना चाहिए, ये ट्राई हो सकता है, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है मार्केट ये ट्राई करेगा अगेन इस लाइन की ओर। तकरीबन thirty one thousand eight hundred dollar के आसपास ये वाला अब रेजिस्टेंस आ रहा है। और जैसे इसको क्रॉस करता है बड़े वॉल्यूम के साथ, यहाँ पर वॉल्यूम वाइज कैंडल देखिए एक तो बन चुका है, अगेन एक कैंडल यहाँ पर वॉल्यूम वाइज कुछ सस्टेन कर लेता है, तो यहाँ पर मैं भी इसको ब्रेक करके अगेन बिटकॉइन का जो नेक्स्ट टारगेट है, जैसे इकतीस आठ सौ को पार किया डेली टाइम फ्रेम के अंदर, तो बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पर सीधा सीधा हमें देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर रेजिस्टेंस के बारे में बात करेंगे। वीकली टाइम फ्रेम के अंदर जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस ऊपर का ब्लू लाइन आपको दिख रहा होगा, वो वाला एक रेजिस्टेंस यहाँ पर आ रहा है। ये वाला लाइन आ रहा है बत्तीस हज़ार छः सौ से लेके आठ सौ डॉलर के आसपास हम मार्केट को यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। तो ये कुछ बिटकॉइन का सिंपल सा एनालिसिस। बाकी यहाँ पर जुलाई महीना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, हर एक साल के अंदर हमने देखा है कि जुलाई महीने के अंदर ग्रीन माहौल हमें देखने को मिलता है। ऐसे भी लाइट कॉइन का होल्विंग आ रहा है अगस्त महीने के आसपास, तो लाइट कॉइन के लिए भी बिटकॉइन सस्टेन कर सकता है, क्योंकि वेल काफ़ी बार ऐसी करती है कि कोई और प्रोजेक्ट, बड़े प्रोजेक्ट का इवेंट होता है तो बिटकॉइन भी उसको फॉलो कर लेता है। कभी इथेरियम का इवेंट के टाइम आपने देखा होगा कि इथेरियम का इवेंट आता है, उन टाइम के अंदर बिटकॉइन पंप करता है, क्यों? इथेरियम की वजह से। तो इस बार ये भी हो सकता है कि लाइट कॉइन का इवेंट अगस्त महीने के अंदर आ रहा है, होल्विंग हो रहा है, काफ़ी बड़ा इवेंट है, चार साल में एक ही बार होता है, तो उसके लिए यहाँ पर बिटकॉइन सस्टेन करेगा। और ट्रेंड के हिसाब से भी देखें तो हमारे पास एक महीना है और हमारे पास ट्रेंड अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। ये ट्रेंड जैसे इसको आर पार करेगा और ट्रेंड थर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर तक पहुंचेगा तो लाइट कॉइन भी अच्छा खासा पंप करेगा और सभी की सभी चीज़ें मैच हो जाएगी। फिलहाल ये वाला मामला मैं देख रहा हूँ। बाकी आपको क्या लगता है, what do you think, comment में बता सकते हो ताकि आपके दिमाग में जो चल रहा है वो मुझे भी कुछ पता चले।